नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel JP education centre पर। तो किसान भाइयों, यदि आप फूल गोभी की खेती जून-जुलाई में करने जा रहे हैं, लेकिन आपको जून-जुलाई में बो जाने वाली टॉप किस्मों के बारे में जानकारी नहीं है, तो किसान भाइयों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे टॉप 5 किस्मों के बारे में, जिसकी बिजाई करके लाखों करोड़ों रुपया कमा सकते हैं। किसान भाइयों, इन 5 किस्मों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत अधिक होती है, जिससे इसकी उपज आसानी से हो जाती है। किसान भाइयों, वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि पांचों किस्में अपने आप में टॉप किस्में मानी जाती है। हो सकता है इनमें से कोई भी किस्म आपके मार्केट में ना मिले, इसलिए वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। तो किसान भाइयों, सबसे पहले नंबर पर आप एडवांटा कंपनी के ADB 1400 फूल गोभी सीड्स का चुनाव कर सकते हैं। यदि किसान भाइयों इसके प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस 10 ग्राम का पॉकेट 700 से 800 रुपया के आसपास मिल जाता है। इसका प्राइस अलग अलग मार्केट में अलग अलग हो सकता है। किसान भाइयों, इसका आकार अर्ध गुंबद के आकार का होता है। यदि हम इसके रंग की बात करें तो इसका रंग सफ़ेद होता है। किसान भाइयों, यदि हम इसके वज़न की बात करें तो इसका वज़न 900 ग्राम से 1200 ग्राम तक हो जाती है। किसान भाइयों, इसकी हार्वेस्टिंग 60 से 65 दिन में हो जाती है। मौसम की बात करें तो इसको आप रबी, खरीफ एवं गर्मी तीनों प्रकार के मौसम में लगा सकते हैं। किसान भाइयों, यदि हम मिट्टी की बात करें तो इसको आप हल्की, भारी एवं मीडियम तीनों प्रकार की मिट्टी में लगा सकते हैं। यदि हम इसके बीज दर की बात करें तो इसको आप 100 ग्राम से 120 ग्राम प्रति एकड़ की दर से कर सकते हैं। यदि किसान भाइयों सिंचाई की बात करें तो आप अपने खेतों की आवश्यकता अनुसार इसका सिंचाई कर सकते हैं। यदि हम इसके अंतर की बात करें तो इसकी पत्ती से पत्ती दूरी 45 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 30 से 40 सेंटीमीटर तक होती है। किसान भाइयों, यदि हम इसके उपज की बात करें तो इसका उपज 16 से 18 मीट्रिक टन प्रति एकड़ की दर से हो जाती है। किसान भाइयों, दूसरे नंबर पर आप पैन कंपनी के 3025 सीड्स का चुनाव कर सकते हैं। यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस 10 ग्राम का पॉकेट 400 से 500 रुपया के आसपास मिल जाता है। आकार इसका अर्ध गुंबद के आकार का होता है। रंग इसका सफ़ेद होता है। यदि हम इसके वज़न की बात करें तो इसका वज़न 850 ग्राम से 1300 ग्राम तक होती है। किसान भाइयों, इसकी फर्स्ट हार्वेस्टिंग 55 से 65 दिन में शुरू हो जाती है। यदि हम इसके मौसम की बात करें तो इसको आप तीनों प्रकार के मौसम में लगा सकते हैं। यदि हम इसके मिट्टी की बात करें तो इसकी मिट्टी हल्की, भारी एवं मीडियम तीनों प्रकार की हो सकती है। किसान भाइयों, इसकी हम बीज दर की बात करें तो इसका आप 120 ग्राम से 130 ग्राम प्रति एकड़ की दर से लगा सकते हैं।
यदि हम सिंचाई की बात करें तो अपने खेत के आवश्यकता अनुसार अपने खेत में सिंचाई कर सकते हैं। यदि हम इसके अंतर की बात करें तो किसान भाइयों इसके पत्ती से पत्ती की दूरी 45 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 30 से 40 सेंटीमीटर तक रखनी होती है। यदि हम किसान भाई इसके उपज की बात करें तो इसकी उपज 18 से 20 मीट्रिक टन प्रति एकड़ की दर से हो जाती है। किसान भाइयों तीसरे नंबर पर आप सजेंटा कंपनी के CFL 6099 seeds का चुनाव कर सकते हैं। यदि हम इसके प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस 10 ग्राम का पॉकेट 500 रुपया से 600 रुपया के आसपास मिल जाता है। इसका प्राइस अलग अलग मार्केट में अलग अलग होता है। यदि किसान भाइयों इसके हम आकार की बात करें तो इसका आकार अर्ध गुंबद के आकार का होता है। रंग की बात करें तो रंग इसका सफ़ेद उच्च गुणवत्ता वाला होता है। यदि हम इसके वज़न की बात करें, वज़न इसका 1 केजी से 1.5 केजी के आसपास तक हो जाता है। यदि हम किसान भाई इसके हार्वेस्टिंग की बात करें तो इसकी फर्स्ट हार्वेस्टिंग 60 से 65 दिन में शुरू हो जाती है। यदि किसान भाइयों मौसम की बात करें तो इसको आप रबी, खरीफ एवं गर्मी तीनों प्रकार के मौसम में लगा सकते हैं। मिट्टी इसकी हल्की, भारी और मीडियम तीनों प्रकार की हो सकती है। बीज दर की बात करें तो इसका बीज दर 120 से 130 ग्राम प्रति एकड़ की दर से कर सकते हैं। बुआई की विधि इसका जान ही रहे हैं, प्रत्यारोपण विधि से होता है। बुआई की गहराई 1 सेंटीमीटर से कम होनी चाहिए। अंतर की बात करें तो पत्ती से पत्ती की दूरी 45 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 30 सेंटीमीटर तक होती है। यदि हम उपज की बात करें तो इसकी उपज 18 से 20 मीट्रिक टन प्रति एकड़ की दर से हो जाती है। किसान भाइयों चौथे नंबर पर आप श्री राम कंपनी के 456 सीड्स का चुनाव कर सकते हैं। यदि किसान भाई इसके हम प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस 10 ग्राम का पॉकेट 700 से 800 रुपया के आसपास मिल जाता है। यदि किसान भाइयों आकार की बात करें तो इसका आकार गुंबद के आकार का होता है। यदि हम इसके रंग की बात करें तो इसका रंग शुद्ध सफ़ेद और उच्च गुणवत्ता वाला होता है। वजन इसका 800 से 1 केजी तक होता है। यदि किसान भाइयों इसकी हार्वेस्टिंग की बात करें तो इसकी हार्वेस्टिंग 55 से 60 दिन में आप कर सकते हैं। किसान भाइयों यदि हम मौसम की बात करें तो इसका मौसम रबी, खरीफ एवं गर्मी तीनों प्रकार की हो सकती है। यदि हम मिट्टी की बात करें तो मिट्टी इसकी हल्की, भारी और मीडियम तीनों प्रकार की हो सकती है। किसान भाई यदि हम इसके बीज दर की बात करें तो इसका बीज दर 100 ग्राम से 120 ग्राम प्रति एकड़ की दर से कर सकते हैं। बुआई की विधि प्रत्यारोपण होती है। किसान भाइयों बुआई की गहराई की बात करें तो इसकी बुआई की गहराई 1 सेंटीमीटर से कम होती है। यदि हम इसके अंतर की बात करें तो किसान भाइयों इसके पत्ती से पत्ती की दूरी 45 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 30 सेंटीमीटर तक कर सकते हैं। किसान भाइयों इसकी उपज 16 से 18 मीट्रिक टन प्रति एकड़ की दर से हो जाती है।
किसान भाइयों, पाँचवें नंबर पर आप सजेंटा कंपनी के CFL 1522 seeds का चुनाव कर सकते हैं। यदि किसान भाइयों इसके प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस 10 ग्राम का पॉकेट 600 रुपया के आसपास मिल जाता है। किसान भाइयों, इसका आकार अर्ध गुंबद के आकार का होता है। रंग इसका सफ़ेद उच्च गुणवत्ता वाला होता है। यदि हम इसके वज़न की बात करें तो इसका वज़न 500 से 800 ग्राम तक होती है। किसान भाइयों, इसकी फर्स्ट हार्वेस्टिंग 60 से 65 दिन में शुरू हो जाती है। मौसम की बात करें तो इसका मौसम खरीफ, रबी एवं गर्मी तीनों प्रकार के मौसम में इसको आप लगा सकते हैं। मिट्टी कोई भी हो सकती है, हल्की, भारी, मीडियम, तीनों प्रकार की मिट्टी में इसको लगा सकते हैं। बीज दर की बात करें तो इसका बीज दर 120 से 130 ग्राम प्रति एकड़ की दर से हो जाती है। किसान भाइयों, बुआई की विधि इसका प्रत्यारोपण होता है। बुआई की गहराई 1 सेंटीमीटर से कम रखना। अंतर की बात करें तो पत्ती से पत्ती की दूरी 45 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 30 सेंटीमीटर तक कर दीजिएगा। किसान भाई, यदि हम उपज की बात करें तो इसका उपज 16 से 17 मीट्रिक टन प्रति एकड़ की दर से हो जाती है। किसान भाइयों, हमने आपके लिए जून-जुलाई में बो जाने वाली गोभी के टॉप 5 किस्मों के बारे में जानकारी दे दी है। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर भी करिएगा।